अगर आपको बिहार पुलीस की बर्दी चाहिए तो विडियो अन तक देखिएगा भुटान का राश्टिये खेल क्या है? अप्षन ए तीरंदाजी, अप्षन B, सुटिंग, अप्षन C, ताइक वांडो और अप्षन D, रेसलिंग चलिए इसका एंसर दिजिए इसका करेक्ट एंसर अप्षन E, तीरंदाजी होगा नेक्स्ट कोश्चन की ओर तुर्की का राश्टिये खेल क्या है? अप्षन E, घोडा, दोड, अप्षन B, कुस्ती, अप्षन C, हैंड बॉल, और अप्षन D, बास्केट बोल चलिए कुछ देरी का समय देते हैं, आप कॉश्चन लगा लिजिए अप्षन B, कुस्ती, क्रेक्ट एंसर होगा चलिए, नेक्स्ट कोश्चन की ओर असकोट लेंड का राश्टिये खेल क्या है? अप्षन E, आइस होकी अप्षन B, रगभी फुटबॉल अप्षन C, फुटबॉल और अप्षन D, बेस्बॉल चलिए, आपको पांच सेकेंड का समय देते हैं, आप एंसर देजिए इसका एंसर अप्षन B, रगभी फुटबॉल करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट कोश्चन आइस होकी यानि की लैक्रोस किस देश का रास्ट ये खेल हैं, अप्षन A, कनाडा का, अप्षन B, अस्कॉटलेंड का, अप्षन C, डेनमार्क का, और अप्षन D, स्वीडन का पास सेकेंड का आपको समय मिलता है, आप लगा सकते हैं अप्षन A, कनाडा करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोश्चन निमलिखीत में से बंगला देश का रास्ट ये खेल क्या है, अप्षन A, कबड़ी, अप्षन B, खोखो, अप्षन C, किर्केट, और अप्षन D, बॉक्सिंग अप्षन A, कबड़ी, करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट कोश्चन, भारत में पोलो खेल का परचलन किसने प्रगम किया, अप्षन A, युनानी ने, अप्षन B, अंग्रेज ने, अप्षन C, तुर्की ने, और अप्षन D, पुर्तगाल ने इसका करेक्ट एंसर, अप्षन D, पुर्तगाल होगा चलिए, नेक्स्ट कोश्चन की और पोलो खेल का परचलन भारत के किस राज में हुआ था, अप्षन A, मीजोरम, अप्षन B, मनीपूर, अप्षन C, हिमाचल परदेश और अप्षन D, असम चलिए, इसका एंसर देजिए, अप्षन B, मनीपूर, क्रेक्ट एंसर होगा, नेक्स्ट कोश्चन, सत्रंज का जन्म दाता किस देश को कहा जाता है, अप्षन A, रूस को, अप्षन B, भारत को, अप्षन C, सिव्गत राज अमिर्का को, और अप्षन D, इंग्लैंड को, इ निमलिखीत में से किस खेल का उदभव भारत में नहीं हुआ है, अप्षन A, सत्रंज का, अप्षन B, पोलो का, अप्षन C, कवर्डी का, और अप्षन D, बिलियर्ट करेक्ट एंसर होगा, इसका भारत में उदभव नहीं हुआ था, निमलिखीत में से किस खेल का उदभव इंग्लेंड में नहीं हुआ माना जाता है अप्शन ए लाउन टेनिस ऑप्शन भी होकी ऑप्शन सी फुटबॉल और ऑप्शन डी वॉलीबूल चलिए आपको पांच सेकेंड का समय मिलता हुआ इसका क्रेक्ट एंसर दीजिए कोमेंट बॉक्स में या चैट के नुसार अफसर डी बॉलीबॉल इसका क्रेक्ट एंसर हो जाएगा ध्यान से दीजिएगा नेक्स्ट कोशन की और विलियर्ड्स खेल का जर्मदाता किसी देश को कहा जाता है अपसने फ्रांस अफसन बी सेक्टराज अमिर्का अपसन सी इटली और अपसन डी साुधियारब इसका answer option A यानि फरांस correct answer होगा चलिए next question की ओर like भी करते जाएगा वाटर पोलो में एक पक्ष में खिलाणियों की संख्यां कितनी होती option A 5 option B 6 option C 7 option D 8 रहा चलिए 5 second को आपको समय देते हैं आप इसका answer देए टोक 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 चलिए दीजिए simple answer है option C यानि 7 correct answer होगा चलिए next question की ओर चलते हैं यह previous year पूछा गया question एक पोलो टीम में कितने खिलाणी होते हैं option A 4 option B 6 option C 7 और option D 8 चलिए 5 second को आपको समय मिलता है इसका answer option A 4 correct answer होगा next question की ओर बेस बॉल में प्रतेक पक्ष में खिलाणीों की संख्यां कितनी होती है option A 9 option B 11 option C 15 option D 7 चलिए इसका answer दीजिए आपको 5 second का समय मिलता है इसका answer option A यानि कि 9 खिलाणी correct answer होगा next question की ओर कितने खिलाणी एक टीम में मैदान पर करमसा खोको कॉमा कबड़ी कॉमा भॉली बॉल बाव वास्केट बॉल में खेलते हैं यानि कि एक question में आपको 4 answer और 4 question का confusion दूर हो जाएगा 5 second का आपको समय मिलता है जो पीछे दिया हुआ है उसी को repeat किया गया यानि कि option C 9 7 6 5 correct answer होगा किस समूह के खेलों में परतेक पक्ष में साथ खिलाड़ी होते हैं आपको 5 second का समय मिलता है सोच समझ के answer लगाईएगा option C water polo तथा कवरड़ी यह दोनों में साथ खिलाड़ी होते हैं चलिए next question की ओर किस ग्रूप के खेलों में परतेक पक्ष में खिलाड़ी की संख्या समान होती है option A polo एवं बाटर polo option B basket ball तथा volleyball option C baseball तथा खोखो यह हमारा option D football एवं रगवी 5 second का आपको समय मिलता है option C baseball तथा खोखो correct answer होगा चलिए next question की ओर दोस्तों जैसे की यहां पर लीखा जा रहा है कि पोलो में जो होता है सेवन खिलाड़ी होते next question किस ग्रूप के खेलों में परतेक पक्ष में खिलाड़ी की संख्या साथ होती option A volleyball एवं बाटर पोलो option B water polo एवं बास्केट बॉल option C cover D एवं नेट बॉल और option D नेट बॉल एवं खोखो चलिए जल्दी जल्दी एंसर दीजिए इसका एंसर option C cover D एवं नेट बॉल हो जाएगा चलिए नेक्स्ट कोशन की और चलते हैं यह BVI कोशन है एक वर लगा लेने से आपके दिमाग में सेट हो जाएगा यही कोशन बारवर पुछ जाते हैं किसी अंतराश्टी फुटबॉल मैच की समान समय अबदी कितनी होती अप्सन साथ मिनट अप्सन B 70 मिनट अप्सन C 90 मिनट और अप्सन D रहा 120 मिनट चलिए पौच सकेंड को आपको समय मिलता है एंसर दीए फुटबॉल मैच का समान अब दीए दरोगा में भी पोछा गया था इस वर बिहार कुलिस में पुछने की पुर्ण संभावना है यह अप्सन सी यानि 90 मिनट करेक्ट एंसर जो भी 90 मिनट एंसर दिया है उनका सही है किसी अंतराश्टी फुटबॉल मैच की मतला किसी अंतराश्टी होकी मैच की समान समय अब दिह कितनी होती है अप्सन ए 60 मिनट अप्सन बी 70 मिनट अप्सन सी 80 मिनट और अप्सन डी 90 मिनट यह अंतराश्टी होकी पिछला था फुटबॉल यानि कि अप्सन ए 60 मिनट करेक्ट एंसर होगा मुक्यवाजे की असपरधा में कितने कितने मिनट के तीन राउंड होते हैं अप्सन ए 2-2 मिनट, अप्सन B 3-3 मिनट, अप्सन C 4-4 मिनट और अप्सन D 5-5 मिनट इसका करेक्ट एंसर अप्सन B यानि 3-3 मिनट होगा नेक्स्ट कोशन, यह हमारा लास्ट कोशन है, कबड़ी की पुरुष असपरधा में कितने मिनट का एक हाफ होता है अप्सन A 15 मिनट, अप्सन B 20 मिनट, अप्सन C 25 मिनट, और अप्सन D 30 मिनट, अप्सन B 20 मिनट करेक्ट एंसर होगा दोस्तों कैसा लगा वीडियो देख लिजे, थैंक्स फोर वाचिंग माई यूटूब चैनल यह सेट आपको परदी दिलाने में जरूर मदद करेगी बाकी यह वीडियो लास्ट हुआ जय हिन, जय भारत तुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक्टुक